हेलो एवरीवन, तो आज की इस वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं sequence and series, arithmetic progression and geometric progression. तो इसका जो concept है, आज की इस वीडियो में बात करेंगे अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के बारे में, यानी एपी के बारे में। तो इस एपी के बारे में पहले जो बेसिक concept है वो समझ लेते हैं। वैसे ओवरऑल अगर हम चैप्टर की बात करें तो इस चैप्टर के अंदर आपको अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के बारे में पढ़ना है, स्पेशल सीरीज पढ़ेंगे, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन पढ़ेंगे, ठीक है। आप इसके अंदर भी आपको sum of n term, first term, ये सारा कुछ जो यहाँ पर ट्री डायग्राम दे रखा है, इन सब चीज़ों के बारे में हम यहाँ पर एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं। पर आज की जो वीडियो है उसमें हम बात करेंगे सिर्फ हम अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के बारे में कि अर्थमेटिक प्रोग्रेशन क्या होता है, क्या क्या इसके फार्मूलेज आपको यूज़ करने हैं, क्या फार्मूला, कौन सा फार्मूला कब कहाँ पर यूज़ करना है, ये सब चीज़ों के बारे में हम डिटेल में बात करने वाले हैं। देखिए, सबसे पहले अगर मैं बात करूँ सीक्वेंस, सीक्वेंस होता क्या है, ठीक है। बहुत से बच्चे अक्सर कंफ्यूज होते हैं कि सीक्वेंस और सीरीज दोनों एक ही चीज़ होती है, लेकिन सीक्वेंस और सीरीज में थोड़ा सा डिफरेंस होता है। क्या डिफरेंस होता है वो हम समझेंगे। सबसे पहले अगर सीक्वेंस की बात करें तो यहाँ पर आप देखो कुछ नंबर्स, कुछ आप सीरीज वो देख रहे हो, सीक्वेंसेस देख रहे हो कुछ। अब एक्चुअली में ये सीक्वेंसेस हैं या नहीं हैं, तो उसके लिए हम यहाँ पर देखते हैं। जो पहले वाला आपको ये नंबर्स दे रखे हैं, यहाँ पर 28 है, फिर उसके बाद 2 है, फिर 25 है, फिर 27 है। तो यहाँ पर कुछ एक फिक्स पैटर्न नहीं बन रहा है, ठीक है। यहाँ पर कुछ फिक्स पैटर्न नहीं बन रहा कि 28 के बाद तो 2 आ रहा है, फिर 25 आ रहा है, फिर 27 आ रहा है, तो अगला नंबर क्या आएगा? क्या आप अगला नंबर आइडेंटिफाई करके बता सकते हो एग्जैक्ट कि यहाँ पर क्या आएगा? नहीं बता सकते, क्योंकि कोई फिक्स पैटर्न बन ही नहीं रहा है। अगर हम सेकंड वाले में देखें तो यहाँ पर देखो 2 के बाद फिर 7 है, 5 का गैप हुआ, फिर 4 का गैप हुआ, लेकिन फिर 11 के बाद 19 आ गया, फिर 31 आ गया, फिर 51 आ गया। तो यहाँ पर भी कोई ऐसा हमें कोई फिक्स रूल दिखाई नहीं दे रहा। रूल वैसे कुछ भी हो सकता है, प्लस करने पर भी हो सकता है, मल्टीप्लाई करने पर भी हो सकता है, पावर भी कर सकते हैं, पावर के अंदर कुछ प्लस कर सकते हैं, मतलब रूल कुछ भी हो लेकिन एक फिक्स रूल होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर हमें कोई फिक्स रूल नहीं मिल रहा, तो उसकी वजह से हम नेक्स्ट जो नंबर है वो आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम थर्ड की बात करें, थर्ड में देखो क्या है, 1 2 3 4 5 6, तो अगला नंबर आपको पता है कि अगला नंबर आएगा 7। ऐसे इससे अगले में देखेंगे 20, फिर 18, फिर 16, फिर 14, फिर 12, फिर 10, फिर 8। तो यहाँ पर नेक्स्ट नंबर मैं निकाल सकता हूँ। यानी यहाँ पर जब भी आप इस तरह के नंबर्स आपको दिए होंगे तो आपको ये चेक करना है कि सीक्वेंस है या नहीं। तो उसके लिए आपको ये चेक करना है कि क्या कोई फिक्स पैटर्न वहाँ पर है या नहीं। पैटर्न कुछ भी हो सकता है, ये ज़रूरी नहीं है कि प्लस माइनस करने पर ही होगा, ठीक है। कुछ भी पैटर्न हो लेकिन कोई एक फिक्स पैटर्न होना चाहिए जिससे आप नेक्स्ट नंबर निकाल सको, उसको हम बोलते हैं सीक्वेंस, जहां पर कोई फिक्स पैटर्न काम करता है, ठीक है। ये नहीं कि भाई कोई भी नंबर आपको दे दिए कि ये सीक्वेंस है, नहीं। तो सीक्वेंस की अगर हम डेफिनेशन की बात करें तो क्या बनेगा, an ordered collection of number. Ordered collection of number मतलब एक ऑर्डर होना चाहिए उन नंबर्स के बीच में। जो आप नंबर लिखने वाले हो A two, A three, A four up to A N, जो भी नंबर आप लिखने जा रहे हो, is a sequence if according to the some definite rule और law there is a definite value of n called the term of element of the sequence. तो वहाँ पर जो भी एक लॉ बनेगा, जो भी एक रूल बनेगा, जो भी एक फार्मूला बनेगा, उस फार्मूले की हेल्प से आप जो ये nth term है, ए एन है, इसको आप लिख सकते हो और आप कोई भी नंबर निकाल सकते हो। कॉल the term और element of the sequences corresponding to any value of the natural number n. मतलब आप कोई भी नेचुरल नंबर वहां पर पुट करके जो भी आपको वैल्यू चाहिए वो वैल्यू आप निकाल सकते हो, उसको हम बोलेंगे सीक्वेंस। तो सीक्वेंस का मतलब तो हमें समझ में आ गया कि भाई सीक्वेंस होता क्या है। अब अगर हम बात करें सीरीज़ के बारे में, ठीक है, अब यहाँ पर थोड़ा एक दो चीज़ें और सीक्वेंस के बारे में आपको बता रखी है। Nth term is also called the general term of the sequence. जो हम nth term निकालते हैं, जो हम एक जनरल टर्म बनाते हैं, एक जनरल फार्मूला बनाते हैं, जैसे कोई सीक्वेंस चल रहा है तो उससे जो फार्मूला हमारे पास बनेगा वो फार्मूले की हेल्प से आप कोई भी टर्म निकाल सकते हो। ज़रूरी नहीं कि आपको सेवन्थ टर्म निकालनी है, आपको ज़रूरत है सेवेंटियथ टर्म की, आप सेवेंटियथ टर्म निकाल सकते हो। आपको हंड्रेड टर्म की ज़रूरत है, हंड्रेड टर्म निकाल सकते हो। तो उसके लिए जो फार्मूला बनता है उसको हम बोलते हैं जनरल टर्म, जिसको हम डिनोट करेंगे आगे ए एन से, ठीक है, इस तरीके से ए एन से हम डिनोट करेंगे। To specify a sequence nth term must be known, otherwise it may lead to a confusion. A sequence may be finite और इनफाइनाइट। जो nth term होनी चाहिए वो एग्जैक्ट होनी चाहिए, पता होनी चाहिए कि भाई ये nth term ये आएगी, और जो सीक्वेंस आएगा वो फाइनाइट भी हो सकता है, इनफाइनाइट भी हो सकता है। अगर आप उसे बाउंड कर देते हैं कि आपको दस टर्म निकालनी है तो फाइनाइट है, अगर आप बाउंड नहीं करते हो तो वो इनफाइनाइट है। अब जितना मर्जी आगे चलाते रहो वो चलता रहेगा। If the number of element in a sequence is finite, the sequence is called the finite sequence, while the number of element is unending, the sequence is infinite. A finite sequence this is denoted by, आप किसी भी फाइनाइट सीक्वेंस को इस तरीके से आप डिनोट कर सकते हो, and an infinite sequence this is also denoted by A N. यहाँ पर n इक्वल्स टू, यहाँ पर पावर आ जाएगी n, ठीक है, इसका मतलब है कि अब इसमें n की वैल्यू आप जितनी मर्जी ले सकते हो। तो यहाँ पर ये सारा कुछ हो गया सीक्वेंस के बारे में। अगर हम सीरीज़ के बारे में बात करें तो सीरीज़ में और सीक्वेंस में बस इतना सा डिफरेंस है कि सीक्वेंस के जो एलिमेंट्स होंगे, सीक्वेंस की जो टर्म्स होंगी, उन टर्म्स को जब आप एक प्लस साइन से कनेक्ट कर देते हो तो वो बन जाता है सीक्वेंस, ठीक है। An expression of the form A one plus A two plus A three plus up to A N. पिछले में क्या था, सीक्वेंस में क्या था, A one comma A two comma A three, वहाँ पर सारी टर्म्स अलग अलग थी, आप उनको प्लस करके कनेक्ट कर दो तो उससे बन जाएगी आपके पास एक सीरीज, ठीक है। अब सीरीज भी फाइनाइट हो सकती है और इनफाइनाइट भी हो सकती है।
तो अब यहाँ पर जो फाइनाइट सीरीज या इनफाइनाइट सीरीज है उसके लिए जब हम स्पेसिफिक थोड़ा सा चलते हैं कि जो हमें समझना है, सबसे पहला जो इस वीडियो में हमें काम करना है मेन, वो है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के बारे में कि अर्थमेटिक प्रोग्रेशन भी एक सीक्वेंस होता है, ठीक है। उस सीक्वेंस को फिर हम सीरीज में कन्वर्ट करके उनका सम भी निकाल सकते हैं। अब वो सीक्वेंस क्या होता है, कैसे पता चलता है कि ये अर्थमेटिक सीक्वेंस है या अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है, तो उसके लिए आपको क्या देखना है, कोई भी एक ऐसा सीक्वेंस अर्थमेटिक प्रोग्रेशन होगा when a two minus a one और a three minus a two और a n minus a n minus one, यानी किसी भी टर्म में से जब उसके पीछे वाली टर्म को आप माइनस करोगे तो रिजल्ट सेम आए। यानी इन बिल्कुल सिंपल वर्ड्स में बात करें कि जहां पर उनके बीच का गैप इक्वल इक्वल हो उसको बोलते हैं अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। जैसे हमने एक सीक्वेंस पीछे पढ़ा था वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, यहाँ पर क्या था, एक एक का गैप था, तो इसको हम बोलेंगे अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। अगर आप वहाँ से माइनस करोगे सेकंड टर्म में से फर्स्ट को तो वन आएगा, थर्ड में से सेकंड को माइनस करोगे तो भी वन आएगा, ठीक है। जैसे हमने हमारे पास ये सीक्वेंस आ गया एक, तो यहाँ से आप कहीं से भी वैल्यू निकालो, जैसे टू माइनस वन करोगे ये भी वन आ रहा है, थ्री माइनस टू करोगे ये भी वन आ रहा है, और फोर माइनस थ्री करोगे तो ये भी वन आ रहा है। हर जगह से यहाँ पर वन आ रहा है। तो इस तरह के जो सीक्वेंस होते हैं उसको बोलते हैं हम एपी सीरीज। और ये जो डिफरेंस आ रहा है ना, इसको हम बोलते हैं कॉमन डिफरेंस, इसको डिनोट करते हैं हम डी से। तो डी का अगर मैं फार्मूला बनाऊं कि डी का फार्मूला क्या होता है, तो डी का फार्मूला होगा कि आप ए के माइनस ए के माइनस वन, के का मतलब यहाँ पर के की कोई भी वैल्यू हो सकती है। अगर मैं के की वैल्यू थ्री पुट करता हूँ तो यहाँ पर आएगा थ्री माइनस वन यानी two, A three minus A two. अब किसी भी टर्म में से उसके पीछे वाली टर्म को माइनस कर दो तो उससे आपका कॉमन डिफरेंस निकल जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप पता लगा सकते हैं कि ये सीक्वेंस एपी है या नहीं है। अब जब सीक्वेंस अगर एपी है तो उसका, अब क्योंकि वो सीक्वेंस है, सीक्वेंस है तो उसकी जो जनरल टर्म होती है उसका फार्मूला क्या बनेगा, उसका फार्मूला बनाने के लिए हम यहाँ पर यूज़ करते हैं ये nth term. Nth term मतलब जिसको हम जनरल टर्म बोलते हैं, यानी nth number पर जो टर्म आ रही है उसकी हेल्प से आप कोई भी वैल्यू निकाल सकते हो। तो फार्मूला हमारे पास क्या बनेगा, a plus n minus one d. यहाँ पर ए का मतलब क्या है, फर्स्ट टर्म है, ए का मतलब, एन का मतलब क्या है, नंबर ऑफ टर्म्स, और डी का मतलब कॉमन डिफरेंस।
तो इसकी हेल्प से आप कोई भी वैल्यू निकाल सकते हो। अगर आपको जो भी ए एन की वैल्यू दे रखी है तो आपको अगर चाहिए कि मान लो मैं कहता हूँ कि भाई ए एन हमारा जनरल टर्म जो है वो है थ्री प्लस टू एन, तो अगर मेरे को फिफ्टियथ टर्म चाहिए तो मैं यहाँ पर एन की जगह फिफ्टी पुट कर दूंगा, तो ये बन जाएगा थ्री प्लस में टू इंटू फिफ्टी, फिफ्टी टू ज़ा हंड्रेड प्लस थ्री यानी वन ज़ीरो थ्री। तो फिफ्टियथ टर्म बनेगी हमारी वन ज़ीरो थ्री। इस तरह से आप कोई भी जनरल टर्म जब भी दे रखी होगी, यानी ए एन जो भी आपका दे रखा होगा उसकी हेल्प से आप कोई सी भी टर्म निकाल सकते हो। या अगर आपको कोई सीक्वेंस दिया हुआ है उस सीक्वेंस की आपको जनरल टर्म बनानी है, सपोज आपके पास एक सीक्वेंस आ गया टू फोर सिक्स एट, इस तरह से सीक्वेंस चल रहा है। अब मेरे को पता लगाना है कि इसका जो जनरल टर्म है उसका फार्मूला क्या है। तो जनरल टर्म के फार्मूले के लिए हम ये फार्मूला अप्लाई करेंगे, A N equals to A. A मतलब फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म आ गई आपकी टू, एन को एन रखेंगे हम क्योंकि जनरल टर्म का फार्मूला बनाना है, एन माइनस वन इंटू में डी। अब डी की वैल्यू क्या है, डी हम कैसे निकालेंगे, जो सेकंड टर्म है उसमें से फर्स्ट टर्म को माइनस कर दो, तो फोर में से टू माइनस करेंगे टू आएगा, तो यहाँ डी की जगह भी आ गया टू, टू से टू कट गया, तो ए एन का फार्मूला बन गया टू एन। तो ये हमारे पास एक जनरल टर्म का फार्मूला बन गया। अब इसमें मान लो मेरे को चाहिए हंड्रेड टर्म चाहिए, तो एन की जगह हंड्रेड पुट करेंगे तो आंसर आ जाएगा टू इंटू में हंड्रेड यानी टू हंड्रेड, यानी हंड्रेड नंबर पे जो टर्म है जिसकी वैल्यू होगी टू हंड्रेड के बराबर होगी। तो इस तरह से आप इसको यूज़ करेंगे, ठीक है। अगर आप कह रहे हैं कि इस फार्मूले का यूज़ करके अगर आपको निकालनी है फिफ्टियथ टर्म, तो फिफ्टियथ टर्म को आप लिख सकते हो ऐसे A plus forty nine D, क्योंकि यहाँ पर एन की जगह क्या हो गया फिफ्टी हो गया, तो आपने यहाँ फार्मूले के अंदर फिफ्टी पुट किया तो फिफ्टी माइनस वन यानी फोर्टी नाइन। यानी मेरे को अगर फाइंड करना है कि ए नाइन्टियथ टर्म कौन सी है, तो मैं डायरेक्टली लिख सकता हूँ ए प्लस एट्टी नाइन डी, यानी जो यहाँ पर नंबर होगा उससे एक कम करके आपको डी के साथ लिख देना है। तो इस तरह से आपके पास ये nth term का फार्मूला बन गया। इसको अच्छी तरह से हम याद कर लेंगे। अब जब nth term का फार्मूला हम बनाते हैं तो उसके अंदर जो भी टर्म हम निकालते हैं वो आगे से स्टार्ट करते हैं कि ये पहली टर्म है, ये दूसरी टर्म है, ये तीसरी टर्म है, ये चौथी टर्म है। मान लो यहाँ पर सीक्वेंस में मुझे आगे से ना पूछ के मुझे पीछे से पूछा गया कि पीछे से अगर मैं सीक्वेंस को चलूँ, मान लो ये फाइनाइट सीक्वेंस होता, इस फाइनाइट सीक्वेंस को मान लो मैं हंड्रेड तक लिख लूँ। अब मेरे से बोला जाए कि भाई पीछे से थर्ड टर्म कौन सी आएगी, तो वो निकालने के लिए हम एक दूसरा फार्मूला यूज़ करते हैं। ये फार्मूला होता है L minus N minus one D. इस फार्मूले में और इस फार्मूले में डिफरेंस क्या आ रहा है, जब आप आगे से स्टार्ट करते हो तो आपको पहली टर्म लिखनी है यानी ए, जब आप पीछे से स्टार्ट करते हो तो आपको लास्ट वाली टर्म लिखनी है जिसको डिनोट किया हमने एल से। अब जो सीक्वेंस जो हम डी निकाल रहे थे A two minus A one करने से, अब सीक्वेंस क्योंकि उल्टा हो गया तो डी का साइन भी चेंज हो जाएगा। जो डी पॉजिटिव आना चाहिए था वो डी नेगेटिव हो जाएगा और जो नेगेटिव आना चाहिए था वो पॉजिटिव हो जाएगा। तो इसलिए जो यहाँ पर जो साइन चेंज हुआ है प्लस की जगह माइनस, वो इसी वजह से चेंज हुआ है, डी की वैल्यू माइनस डी रखी गई। बाकी सब कुछ वैसे का वैसे ही है। तो अगर आपको पीछे से टर्म फाइंड करनी है तो उसमें आप ये वाला फार्मूला यूज़ करेंगे, ठीक है। Arithmetic mean between two numbers A and B, अगर आपको कोई दो नंबर दिए हुए हैं उनके बीच का अर्थमेटिक मीन निकालना है तो उसके लिए सिंपल क्या करना है, जैसे हम मीन निकालते हैं A plus B divided by two, दोनों नंबर को प्लस करना है, प्लस करके टू से कर देना है डिवाइड। नेक्स्ट फार्मूले में कहता है if the sum of the number is given then in in an AP. अगर कोई कहता है कि एपी सीक्वेंस है, उस एपी सीक्वेंस के अंदर आपको उन चारों जो जितने भी नंबर दे रखे हैं तीन चार या पाँच, उनका सम दिया हुआ है क्वेश्चन में, तो उसको सॉल्व करने के लिए बेटर तरीका क्या रहता है, जो जनरलाइज फॉर्म होती है ना एपी की, वो तो स्टार्ट होती है ऐसे, पहले ए लेते हैं, फिर उसके अंदर कॉमन डिफरेंस ऐड कर देते हैं ए प्लस डी, फिर उसके अंदर कॉमन डिफरेंस एक बार और ऐड कर देंगे ए प्लस टू डी, इस तरह से होता है। लेकिन जब आपको स्पेशल केसेस दे रखे हो और उसमें आपको सम दिया हुआ हो, अगर ये बोला जाए कि तीन नंबर हैं जिनका सम आपको दिया हुआ है, तो आपको एपी यहाँ से स्टार्ट ना करके इससे पीछे वाली टर्म से स्टार्ट करनी चाहिए, ए माइनस डी, उसके बाद ए, फिर ए प्लस डी। ऐसा क्यों करते हैं, इसका फ़ायदा क्या होता है? इसका फ़ायदा ये होगा कि जब आपको सम दिया होगा इन तीनों को आप ऐड करोगे तो डी से डी कैंसिल हो जाएगा, आपके पास ए की वैल्यू डायरेक्टली निकल जाएगी। तो कंपेरेटिवली इसके मुकाबले आपको ये आसान पड़ता है। ये तीन टर्म लेने की बजाय आप ये तीन टर्म लेंगे तो जल्दी आप उसको सॉल्व करेंगे क्वेश्चन को। ऐसे अगर चार नंबर दिए हुए हों तो इसमें आपको दो दो का गैप लेके चलना है, ए माइनस थ्री डी, फिर ए माइनस डी, फिर ए प्लस डी, फिर ए प्लस थ्री डी। पाँच नंबर दिए हुए हो तो गैप आपको यानी इवन ऑड नंबर में अगर दे रखा हो ना, तीन हो या पाँच हो, तो गैप आपको एक एक का ही रखना है। A minus two D, A minus D, A, A plus D, फिर ए प्लस टू डी। अब इन सभी को आपको इसी तरीके से अरेंज किया गया है ताकि डी आपका कैंसिल हो जाए और आपको डायरेक्टली ए की वैल्यू मिल जाए। उसके बाद नेक्स्ट concept पे अगर हम बढ़ते हैं, अब आपने सीक्वेंस तो बना लिया, सीक्वेंस बनाने के बाद अब आपसे पूछा गया कि उसका सम क्या होगा। एक सीक्वेंस आपने बना लिया वन टू थ्री फोर फाइव से लेकर थाउजेंड तक। अब पूछा जाए कि भाई जितने भी नंबर आपने सीक्वेंस में लिखे ना उनका सम क्या है, तो वो सम कैसे निकालेंगे। उस सम को निकालने का जो फार्मूला हमारे पास होता है उस फार्मूले को इस तरह से हम लिखते हैं N by two, two A plus N minus one D. ठीक है, ये फार्मूला आपको लगाना है, या फिर आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो एस एन को N by two A plus A N, A N लिख लो या इसकी जगह एल लिख लो। किसी बुक में आपको एल लिखा मिलेगा, किसी में ए एन लिखा मिलेगा।
तो मतलब वही है कि लास्ट टर्म आपको लिखनी है। तो अगर ये वाला फार्मूला कब आपको लगाना चाहिए, जब फर्स्ट टर्म भी दे रखी हो लास्ट टर्म भी दे रखी हो, तो आप ये वाला फार्मूला लगाओ, छोटा पड़ेगा। लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो ये वाला फार्मूला लगाओ, सदाबहार फार्मूला है, एवरग्रीन फार्मूला है, लगभग हर जगह ये वाला फार्मूला आपका यूज़ हो जाएगा। अब इसी केस को अगर हम थोड़ा सा स्पेशल केसेस की तरफ लेके चलें, अगर आपसे बोला जाता है sum of first n natural number, जैसे मैं अभी सीक्वेंस आपको बता रहा था कि एक से लेकर थाउजेंड तक वन टू थ्री फोर आप ऐसे लिख रहे हो, तो आपको उसका सम निकालना है। तो एक तरीका तो ये है कि आप ये फार्मूला लगा दो, लेकिन अगर आपके पास फर्स्ट एन नेचुरल नंबर है तो उसका फार्मूला हम डायरेक्टली ये भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे वन टू थ्री प्लस में एन। अगर आप इसको थाउजेंड तक सीरीज़ को लिख रहे हो तो यहाँ पर एन की जगह बनेगा थाउजेंड, तो आपके पास क्या आएगा, यहाँ थाउजेंड आ जाएगा, thousand plus one divided by two, two से हमने इसको कैंसिल करा, ठीक है, इसको आप मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा five zero zero five zero zero. यानी वन से लेकर थाउजेंड तक जो टर्म्स है ना उसका अगर आप सम निकालोगे तो ये उसका सम है। तो आप इस फार्मूले से भी निकाल सकते हो, लेकिन अगर आप डायरेक्ट फार्मूला याद रखोगे तो और बेटर रहेगा। फर्स्ट एन नेचुरल नंबर अगर है तो उसका सम ये होता है। अगर first n odd natural number है, यानी यहाँ पर एक एक नंबर छोड़ दिया हमने, एक के बाद तीन ले लिया, तीन के बाद पाँच ले लिया, पाँच के बाद सात ले लिया, तो इसका फार्मूला होता है एन स्क्वायर। यानी अगर आप ऐसे करते हो कि one plus three plus five plus seven, इसका सम करना है आपको, तो यहाँ पर कितनी टर्म है आपके पास, चार टर्म है, तो चार का स्क्वायर कर दो सोलह, देखो सात पाँच बारह, तीन पंद्रह और एक सोलह, ठीक है। तो इस तरीके से आप सम निकाल सकते हो अगर ऑड नेचुरल नंबर होंगे तो। अब आगे कहता है कि स्पेशल सीरीज में कि आपको एन नेचुरल नंबर ना होकर आपके पास उनके स्क्वायर का सम करना है, ठीक है, वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, अप टू एन का स्क्वायर। तो ऐसे में फार्मूला आपको ये यूज़ करना है n into n plus one divide into में two n plus one divided by six. और अगर आपको इनकी क्यूब का सम करना है तो ये n into n plus one by two का होल स्क्वायर है। ये वाला फार्मूला वही है, नेचुरल नंबर वाला ही फार्मूला है, उसमें होल स्क्वायर कर दिया गया बस। यानी जो नेचुरल नंबर का सम है और जो क्यूब, इनके क्यूब का सम है, उसमें ये डिफरेंस आएगा, क्यूब में यहाँ पर स्क्वायर कर देना है और बाकी का फार्मूला वही का वही रखना है। तो ये तीनों स्पेशल केसेस के फार्मूले थे, ये आपको याद रखने हैं। आगे कहता है कि if the sum of A P denoted by S N then its common difference is this. अगर आपको, अ, सम दे रखा है किसी का, ठीक है, सम का आपको फार्मूला दे रखा है मान लो, कोई भी एपी है उसका सम आपको दे रखा है, इसने एस एन बोल दिया कि भाई एन स्क्वायर प्लस में टू एन। वैसे मैं आइडिया से ले रहा हूँ, पता नहीं मुझे कि ये एपी है या नहीं है, लेकिन अगर ये एपी है तो इसका कॉमन डिफरेंस निकालने के लिए आपको ये फार्मूला यूज़ कर लेना है, S N minus two times of S N minus one. ठीक है, इससे आप डायरेक्टली कॉमन डिफरेंस निकाल सकते हो, आपको सारा सम निकालने की, टर्म निकालने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली इसमें कॉमन डिफरेंस फाइंड कर सकते हो। नेक्स्ट concept में कहता है the sum of the term equidistant from the beginning and the end of an AP is always same and equal to the sum of the first and the last term. मतलब क्या कहना चाह रहा है कि अगर आपके पास मान लो ये हमारे पास एक सीरीज है, तो यहाँ पर ये कह रहा है कि जो टर्म आप आगे से लेते हो और वही टर्म आप पीछे से लेते हो तो उसका जो सम आएगा वो किसके बराबर होगा, sum of first term and last term. तो फर्स्ट टर्म क्या है हमारे पास वन है और यहाँ पर है सेवन है, तो इसका सम कितना बनेगा एट। अब मैं यहाँ से आगे से थर्ड टर्म लेता हूँ और पीछे से भी थर्ड टर्म लेता हूँ, आगे से थर्ड टर्म आएगी थ्री, पीछे से थर्ड टर्म आएगी फाइव, इन दोनों का सम करेंगे तो वो भी आएगा एट। अगर मैं आगे से सेकंड टर्म लेता हूँ, पीछे से सेकंड टर्म लेता हूँ, इसका सम करेंगे तो ये भी आएगा एट। ठीक है, ये मिडल वाली टर्म है, अगर इसको भी आप लेते हो, आगे से चौथी टर्म लेते हो, पीछे से चौथी टर्म लेते हो, तो आगे से भी चार आएगा, पीछे से भी चार आएगा, उसका सम करोगे वो आएगा आपका एट। तो इस तरीके से जो पहली और लास्ट वाली टर्म है उसका जो भी सम आएगा वही टर्म का सम आगे से और पीछे से सेम नंबर ऑफ टर्म का अगर आप सम निकालोगे तो वो दोनों आपस में इक्वल ही रहेंगे। If the term of an AP are increased, decreased, multiplied or divided by the same non-zero constant, they are remains in arithmetic progression. अगर आपको कोई एपी दिया हुआ है, ठीक है, कोई भी किसी भी टाइप की एपी दी हुई है, अगर उस एपी में आप किसी एक नंबर को, ठीक है, किसी एक सेम नंबर को उन सभी के साथ ऐड कर देते हो, या सभी में टर्म में से सब्ट्रैक्ट कर देते हो, या सभी टर्म के साथ मल्टीप्लाई कर देते हो, या सभी टर्म के साथ डिवाइड कर देते हो, तो उसका आंसर जो उसका जो नेचर है ना वो एपी है, वो एपी ही रहेगी, उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। ठीक है, वो जिस जैसी थी वैसी की वैसी ही रहेगी, वैल्यूज़ में फ़र्क आ जाएगा लेकिन नेचर में फ़र्क नहीं आएगा। If the nth term of a sequence is a linear expression, अगर आपको कोई सीक्वेंस जो है वो लीनियर एक्सप्रेशन की फॉर्म में दिया हुआ है, जैसे a n equals to a n plus b, तो इसका जो कॉमन डिफरेंस आएगा वो क्या आएगा, जो एन का कोफिशिएंट होगा, जो एन के साथ जो भी नंबर होगा वो इसका डी आएगा। तो अगर इसका डी निकालना है तो हम सीधा सीधा लिख देंगे कि इसका जो कॉमन डिफरेंस है वो ए है। ठीक है, अगर इसी तरह से आपको एस एन दिया हुआ है, एस एन आपको दिया हुआ है, तो इसमें जो कॉमन डिफरेंस आएगा वो क्या हो जाएगा, टू ए के बराबर आएगा, यानी जो स्क्वायर वाली टर्म आएगी ना उसका डबल हो जाएगा, जो स्क्वायर वाली टर्म है इसके कोफिशिएंट का डबल हो जाएगा टू ए। तो इसमें आपको पूरा कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली डी से निकाल सकते हो।
अगर किसी एपी के अंदर एन टर्म्स हैं तो उन टर्म्स का सम किसके बराबर होगा, एन इंटू में मिडल टर्म। अगर एन नंबर ऑफ ऑड है, अगर एन तीन है, पाँच है, सात है, ठीक है, इस तरीके से है। मान लो एक मैं छोटा सीक्वेंस ले लेता हूँ, one two three five four five, ठीक है, यहाँ पर पांच टर्म्स हैं। तो इनका अगर हम सम करेंगे तो क्या आएगा, ये कह रहा है कि एन इंटू में मिडल टर्म, एन कितना है, पाँच है, ठीक है, इंटू में मिडल टर्म, मिडल टर्म क्या है हमारे पास, तीन है, तो इसका सम कह रहा है कि पंद्रह आएगा। चेक कर लो, पाँच प्लस चार नौ, तीन बारह, बारह और दो चौदह और एक पंद्रह, ठीक है। अगर यहाँ पर ये कह रहा है कि अगर सीक्वेंस में इवन नंबर ऑफ टर्म आ जाए तो इसका सम कितना आएगा, एन इंटू में mean of two middle term, N कितना हो गया six, mean of two middle term, middle term हमारे पास ये दो हैं, इन दोनों का मीन निकालेंगे। मीन निकालने का मतलब है तीन प्लस चार सात, सात को दो से डिवाइड कर देंगे तो आ जाएगा थ्री पॉइंट फाइव, तो इसका सम आ गया सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, सिक्स थ्री ज़ा एटीन प्लस में ट्वेंटी वन, तो इनका सम ट्वेंटी वन आ रहा है क्या, देख लो, छः पाँच ग्यारह चार पंद्रह तीन अट्ठारह और ये तीन इक्कीस। तो इस तरह से कोई भी आपको सीक्वेंस दे रखा है उसका अगर आपको सम निकालना है तो आप डायरेक्टली ये वाला फार्मूला भी यूज़ कर सकते हो। ये छोटे छोटे फार्मूला है, छोटी छोटी ट्रिक्स हैं, आप याद कर लोगे तो बहुत से क्वेश्चन आपके बड़े इजीली निकल जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर जो एक्सरसाइज है उस पर हम चलते हैं। एक्सरसाइज में जो फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें कह रहा है जो nth element of the sequence, nth element का मतलब आपको ए एन की वैल्यू फाइंड करनी है। तो ए एन का फार्मूला हमारे पास था a plus n minus one d, तो ए की जगह पुट किया हमने वन और एन की जगह एन ही रखना है क्योंकि आंसर भी एन की टर्म्स में ही है, और डी, डी की जगह क्या रखना है, थ्री में से माइनस वन करोगे तो आ जाएगा टू, तो यहाँ पर आ जाएगा आपके पास टू एन माइनस टू, तो आंसर आया टू एन माइनस वन, यानी ये ऑप्शन बन गया आपका बी। सेकंड पार्ट पे चलते हैं, सेकंड क्वेश्चन में यहाँ पर कहता है, यहाँ भी nth element पूछ रहा है, यानी वही चीज़ आपसे पूछ रहा है। तो सीक्वेंस आपका दिया हुआ है माइनस वन है, फिर टू है, फिर माइनस फोर है, फिर एट है, ठीक है, ये सीक्वेंस दिया हुआ है। लेकिन ये जो सीक्वेंस आप देख रहे हो ना, ये सीक्वेंस एपी का तो नहीं है, एपी का तो नहीं है, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है कि एक टर्म बढ़ रही है, फिर घट रही है, फिर बढ़ रही है, फिर घट रही है, इस तरह से चल रहा है। तो यहाँ पर इसमें क्या रूल हम अप्लाई करेंगे, तो पहली वाली जो टर्म है उस पहले वाली टर्म में देखो माइनस वन में अगर मैं टू मल्टीप्लाई कर दूँ, माइनस वन के अंदर मैंने अगर माइनस टू मल्टीप्लाई कर दिया तो टू आ जाएगा, और फिर इस टू के अंदर माइनस टू मल्टीप्लाई कर दिया तो माइनस फोर आ जाएगा। फिर माइनस फोर के अंदर टू मल्टीप्लाई कर दिया तो फिर प्लस एट आ जाएगा। माइनस टू मल्टीप्लाई कर दिया तो प्लस एट आ जाएगा। यानी हर एक टर्म में माइनस टू मल्टीप्लाई हो रहा है, तो माइनस टू मल्टीप्लाई हो रहा है, तो इसका मतलब फार्मूला इसमें इसमें जो सीक्वेंस बनेगा वो ये बनेगा। तो चेक भी कर लेते हैं। जैसे यहाँ पर पहली टर्म अब मैं निकालनी है, तो पहली टर्म के लिए मैंने एन की जगह पुट किया यहाँ पर वन, तो माइनस वन की पावर वन, टू की पावर वन माइनस वन, तो माइनस वन की पावर आ जाएगी माइनस वन और टू की पावर हो जाएगी जीरो, तो ये वन हो जाएगा, तो आंसर आ जाएगा माइनस वन। अगर यहाँ पर टू पुट कर दें हम, टू की पावर टू माइनस वन, तो माइनस वन की पावर टू करेंगे प्लस वन आ जाएगा और टू की पावर वन आ जाएगा टू, तो वन इंटू में टू यानी आंसर आ जाएगा टू। तो पहली टर्म ये आ रही है, दूसरी टर्म ये आ रही है, ऐसे तीसरी चौथी आप जो भी टर्म निकालना चाहें वो निकाल सकते हैं। तो ये ज़रूरी नहीं है कि अब हमारा सारा सीक्वेंस यहाँ पर एपी बनेगा, ध्यान रखना है कि एपी है या नहीं है। अब थर्ड क्वेश्चन में ये दिया हुआ है, इसमें कह रहा है कि इसको आपको एक्सपेंडेड फॉर्म में अगर आप लिखोगे तो कैसे लिख सकते हो। आई की वैल्यू कह रहा है फोर से लेकर सेवन तक है, मतलब आपको आई की जगह फोर पुट करना है या फोर से आगे स्टार्ट करके फाइव सिक्स सेवन तक पुट करना है, चार टर्म निकालनी है। तो अगर मैं यहाँ पर फोर पुट कर देता हूँ तो टर्म क्या बनेगी, टू इंटू में फोर माइनस वन, तो एट माइनस वन यानी रूट सेवन, पहली टर्म आएगी रूट सेवन, पहली टर्म रूट सेवन बस यहीं पर ही है, तो आई थिंक यही आंसर है। ठीक है, एक और टर्म चेक कर लो, अगर दिक्कत लगती है तो एक और कर लो। पाँच पुट करेंगे तो पाँच दूनी दस, दस में से एक माइनस करोगे नौ, अगली टर्म आ जाएगी रूट नाइन। तो इसी से आपको पता लग गया कि आपका आंसर ये है। The sum to infinity of the series. अब यहाँ पर इन्फिनिटी दे रखा है आपको, तो इन्फिनिटी दे रखा है मतलब आप उसके सारी की सारी टर्म्स का सम तो फाइंड कर नहीं सकते, एक एग्जैक्ट वैल्यू तो ला नहीं सकते। तो जो इन्फिनिटी का सम है उसको हम दिखा देते हैं सिग्मा से, और सिग्मा में के की वैल्यू वन से लेकर इन्फिनिटी तक आ जाएगी। ठीक है, इसमें भी वन से इन्फिनिटी तक है, इसमें भी वन से इन्फिनिटी तक है। तो ये तो हमने लिख दिया, बस हमें ये देखना है कि हमें यहाँ पर क्या इस टर्म्स की जगह क्या लिखना है। तो यहाँ माइनस फाइव की पावर के है, इधर फाइव की पावर के है, इधर माइनस फाइव की पावर के है। यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर यहाँ पर और यहाँ पर डिफरेंस ये है, यहाँ पर माइनस फाइव की पावर के है और यहाँ पर फाइव की पावर के विद नेगेटिव साइन है। मतलब यहाँ तो ये हुआ कि आप जो भी वैल्यू पुट करोगे के की जगह आंसर नेगेटिव ही आएगा, क्योंकि बाहर नेगेटिव साइन लगा हुआ है। इसलिए ये ऑप्शन तो हमारा बनेगा नहीं, क्योंकि हमारी एक वैल्यू नेगेटिव आ रही है, एक पॉजिटिव आ रही है। और देखो यहाँ पर फाइव की पावर के है, तो यहाँ पर कह रहा सारे आंसर पॉजिटिव ही आएंगे, तो ये भी पॉसिबल नहीं है। तो रह गया हमारे पास ये, अगर मैं के की जगह वन पुट करता हूँ तो माइनस फाइव आ जाएगा, पहली टर्म ये आ गई। अगर के की जगह टू पुट करते हैं तो माइनस फाइव का स्क्वायर बन जाएगा ट्वेंटी फाइव। अगर के की जगह आप थ्री पुट करते हैं तो आ जाएगा माइनस वन टू फाइव। तो यानी यहाँ से पता चल रहा है कि हमारा आंसर ए है।
The first three term of a sequence when nth term is this. अगर nth term आपको ये दे रखी है तो इसकी पहली तीन टर्म आपको बतानी है। तो पहले तीन टर्म निकालने के लिए पहले तो वन पुट कर दें, वन का स्क्वायर माइनस टू इंटू में वन, तो ये आ गया वन माइनस टू मतलब माइनस वन। पहली टर्म बनेगी माइनस वन, पहली टर्म माइनस वन इसमें है और इसमें है, फिर अगली टर्म जीरो दे रखी है दोनों में, ये तो ऑप्शन बनेगा ही नहीं। सेकंड टर्म दोनों की सेम है, तो थर्ड टर्म निकाल लो, उससे पता चल जाएगा आंसर क्या है। तो थर्ड टर्म निकालने के लिए आपको एन की जगह थ्री पुट करना है, तो थ्री का स्क्वायर माइनस टू इंटू में थ्री, यहाँ से नाइन आ गया, नाइन माइनस सिक्स आ गया थ्री, यानी ये वाला आंसर बनेगा आपका फिफ्थ का ए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स में कह रहा है which term of the progression is minus thirty nine. इस प्रोग्रेशन की कौन सी टर्म माइनस थर्टी नाइन है। तो यहाँ पर पहले आप देखो कि ये एपी सीक्वेंस बनता है नहीं बनता है, क्योंकि एपी अगर बनेगा तो ही एपी का फार्मूला हम लगा सकते हैं। तो यहाँ पर माइनस वन हो रहा है, फिर इसके अंदर माइनस टू और कर दिया, फिर माइनस टू और कर दिया, ऐसे माइनस टू माइनस टू होता जा रहा है, मतलब डी इसका सेम आ रहा है। अगर आप वैसे निकालना चाहो डी वैसे भी निकाल सकते हो कि माइनस थ्री में से माइनस वन किया हमने तो आ गया माइनस थ्री प्लस वन यानी माइनस टू। ऐसे इन दोनों से भी निकालोगे तो डी माइनस टू आ रहा है, मतलब ये एपी का फार्मूला बन रहा है। अब ये पूछ रहा है कि इस एपी में कौन सी टर्म ऐसी है जो माइनस थर्टी नाइन के बराबर आएगी। तो जो ए एन का फार्मूला होता है वो फार्मूला आप यहाँ पर लगाओ, और ए एन की जो वैल्यू है इसने माइनस थर्टी नाइन आपको बता दी कि भाई ए एन इतना है, तो आपको ए की वैल्यू रखनी है, ए की वैल्यू माइनस वन है, एन आपको बताना है कि ये माइनस थर्टी नाइन कौन से नंबर पर आ रही है, और डी की वैल्यू हमने जैसे यहाँ निकाली माइनस टू है। इस minus thirty nine minus one को इधर लाओ, प्लस वन हो जाएगा, इधर से आ गया माइनस थर्टी एट डिवाइड में माइनस टू नीचे आ जाएगा, ये कैंसिल हो गया नाइनटीन, तो नाइनटीन माइनस वन इधर आएगा, एन की वैल्यू आएगी ट्वेंटी, यानी ट्वेंटी एट टर्म होगी जो माइनस थर्टी नाइन के बराबर होगी। The value of x such that this will form an AP. अब ये कह रहा है कि ये एपी है, ये एपी है तो इसका मतलब ये वाली टर्म फर्स्ट टर्म हो गई, ये सेकंड टर्म हो गई, ये थर्ड टर्म आ गई। जब तीन टर्म एपी में होती हैं तो उसमें जो सेंटर वाली टर्म होती है इसका डबल इन दोनों के सम के बराबर होता है। ठीक है, ये कंसेप्ट में शायद रह गया था। अगर तीन टर्म आपके पास एपी में है तो बीच वाली जो टर्म है उसका डबल बाकी दोनों के सम के बराबर होता है। तो जब भी तीन टर्म आपको एपी में दे रखी हो तो ये कंसेप्ट आप उसमें ज़रूर यूज़ करो। तो यहाँ पर जो बीच वाली टर्म है इसका मैं अगर डबल कर दूँ, टू इंटू में six x minus two equals to first term प्लस में थर्ड टर्म। इसको सॉल्व करके आप x की वैल्यू निकाल दो, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू टू ज़ा four, eight plus two ten, four plus seven eleven. इसको इधर लाओगे आप तो ये हो जाएगा टू एक्स और माइनस फोर उधर जाके चला जाएगा, फिफ्टीन आ जाएगा, तो x की वैल्यू आ जाएगी फिफ्टीन बाई टू, यानी आंसर बनेगा इसमें सी। क्वेश्चन नंबर एट्थ, तो क्वेश्चन नंबर एट्थ में कहता है the mth term of an AP is N and nth term is M. जो mth term है वो n है, मतलब mth term n है और nth term m है। तो कभी भी कभी भी ऐसे दे रखा हो आपको, ठीक है, तो अगर हम वैसे मेथड से करेंगे तो ये काफ़ी लंबा क्वेश्चन पड़ जाएगा, लेकिन आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि अगर आपकी mth term n के बराबर है और nth term m के बराबर है तो ऐसे क्वेश्चन में d आपका हमेशा माइनस वन आएगा, ठीक है, d हमेशा माइनस वन आएगा। और अगर आप d की हेल्प से आप निकालोगे, यहाँ पर दोनों में से किसी एक में भी आप फार्मूला लगा दो तो उससे आपके पास a की वैल्यू निकल जाएगी। तो अगर मैं यहाँ फार्मूला लगाता हूँ ए एम का, a प्लस में m minus one d equals to N, तो d की जगह माइनस वन पुट कर देंगे हम, d की जगह minus one equals to N, तो a minus m plus one equals to N, तो a की वैल्यू बन जाएगी, इन दोनों को उधर ले जाएंगे m plus n minus one, ठीक है, a की value m plus n minus one बनेगी और d की वैल्यू माइनस वन बनेगी। अगर ये भी आपको डायरेक्टली याद रहता है तो आप डायरेक्टली लगा दो, क्योंकि एमसीक्यूज करने कौन सा मैं करके दिखाना है इसमें। अब यहाँ पर आर्थ टर्म पूछ रहा है आपसे, यानी ए आर पूछ रहा है, ए आर का फार्मूला हो गया ए प्लस में आर माइनस वन इंटू में डी, तो ए की जगह आपको रख देना है m plus n minus one और डी की जगह रख देना है आपको माइनस वन, तो m plus n minus one minus r plus one, इससे ये कैंसिल, आंसर आ जाएगा m plus n minus r, m plus n minus r, यानी ऑप्शन बनेगा एट्थ का डी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे अगर चलते हैं, नाइन्थ क्वेश्चन में यहाँ पर कहता है कि the number of term of the series will amount to 155। जो आपको यहाँ पर सीरीज दे रखी है उसका अगर हम सम करते हैं तो सम करने पर 155 आ रहा है, तो इसमें कितनी टर्म्स हैं, यानी आपको n फाइंड करना है। तो n फाइंड करने के लिए पहले d फाइंड कर लो। अब d फाइंड करने के लिए आप 10 में से नाइन बाई टू थ्री में से इसको माइनस करोगे, तो इसको आप फ्रैक्शन में लिख लो, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन प्लस में टू, ट्वेंटी नाइन अपॉन में थ्री माइनस टेन। इसका एलसीएम लेते हैं तो माइनस थर्टी इधर आएगा, यानी डी की वैल्यू आएगी माइनस वन बाई थ्री। अब एस एन का फार्मूला आप लगाओ इसमें, एस एन का फार्मूला ये होता है n by two, two a plus में n minus one d. S n का क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि एस आपको दे रखा है, यानी सम आपको दे रखा है इसमें, तो सम दिया हुआ है कितना 155, एन हमें फाइंड करना है। टू ए, ए की जगह आ गया टेन और डी की जगह निकल जाएगा आपका माइनस वन बाई थ्री। इसको इधर लेकर आओ आप, हम्म, इसको टू को से मल्टीप्लाई कर देंगे, यहाँ पर आ गया twenty minus one by three n plus one by three. इसको भी हम एलसीएम लेके सॉल्व कर लेते हैं। थ्री एलसीएम आएगा, ट्वेंटी थ्री ज़ा sixty minus n plus one, three से और इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, सिक्सटी प्लस वन ये आ जाएगा sixty one minus n, sixty one n minus n square. इन दोनों को आप इधर लाओगे तो इक्वेशन आपके पास बन गई n square minus sixty one n plus में नाइन थर्टी। अब इसको आपके स्प्लिटिंग मिडिल टर्म करके दो फैक्टर निकालने हैं जिससे आपके पास एन की वैल्यू मिलेगी। अगर एन की वैल्यू थोड़ी छोटी होती तो हम यहाँ पर पुट करके चेक कर लेते कि किससे सेटिस्फाई हो रहा है, ठीक है, लेकिन वैल्यू बड़ी है तो उससे बेटर है कि हम इसके फैक्टर ही निकाल लें। फैक्टर में इतना तो आइडिया हमें पता चल गया कि भाई एक फैक्टर तीस, इकतीस, बत्तीस इसमें से कुछ बनेगा। तो अगर मैं एक फैक्टर को थर्टी वन लूँ, क्योंकि यहाँ पर सिक्सटी वन आ रहा है, एक फैक्टर को थर्टी वन ले लूँ और दूसरे फैक्टर को थर्टी ले लूँ तो बात बनती है नहीं बनती है। अगर इन दोनों को आप मल्टीप्लाई करोगे तो थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन थर्टी बन रहा है। तो यानी फैक्टर आपका एक थर्टी वन बन रहा है और एक थर्टी बन रहा है। तो यहाँ पर क्योंकि माइनस है तो एन माइनस थर्टी वन और एन माइनस थर्टी, ये दो फैक्टर बन गए और एन की आपके पास वैल्यू थर्टी वन भी आ रही है और एन की वैल्यू थर्टी भी आ रही है और दोनों ही वैल्यू पॉजिटिव है, तो मतलब ये दोनों ही आपके आंसर हो सकते हैं, थर्टी वन भी हो सकता है और थर्टी भी हो सकता है। तो नाइन्थ के ऑप्शन में यहाँ दोनों ही आंसर आपको दे रखे हैं, थर्टी भी दे रखा है, थर्टी वन भी दे रखा है। एग्जाम में अगर आता है तो ऑप्शन में हो सकता है कि ऐसे आ जाए कि भाई बोथ ए एंड बी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अगर हम टेन पर चलें तो टेन में आपको nth term of the series, nth term आपको बतानी है। एंथ टर्म का मतलब आपको ए एन बताना है। अब ए एन बताने के लिए आपको डी चाहिए और ए चाहिए। तो डी तो देखो हम यहाँ से डायरेक्टली निकाल सकते हैं। अभी जो पीछे हमने concept किया था उसमें हमने पढ़ा कि अगर एस एन आपको दिया हुआ है क्वाड्रेटिक फॉर्म में तो जो डी की वैल्यू होती है वो एन स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है उसका डबल हो जाती है। तो इसका डबल करेंगे यानी फाइव टू ज़ा टेन, तो डी की वैल्यू तो आपके पास टेन है, ठीक है। अब हमें ए की वैल्यू चाहिए। अब ए की वैल्यू चाहिए तो यहाँ पर जो आंसर आपको दे रखे हैं उसमें से ये आंसर आपका नहीं बनेगा, क्योंकि डी जो हमारे पास आता है ना वो यहाँ एन के साथ मल्टीप्लाई में होता है, तो या तो ये आंसर होगा या फिर ये आंसर होगा। अब ये निकालने के लिए आपको फर्स्ट टर्म निकालनी पड़ेगी। अब फर्स्ट टर्म कैसे हम निकाल सकते हैं, जो एस वन होता है, एस वन का मतलब क्या हुआ, सम ऑफ वन टर्म। जो वन टर्म होती है उसका सम वो खुद ही तो होगा, तो यानी जो ए वन हमें निकालना है वो एस वन के बराबर ही होता है। और एस वन कितना आ जाएगा यहाँ से, फाइव इंटू में वन का स्क्वायर प्लस में टू इंटू में वन, फाइव प्लस टू आ जाएगा सेवन। तो ये तो आ गया आपके पास ए। अब जो ए एन का फार्मूला होता है उसमें क्या होता है, A plus N minus one D. तो ए की जगह आ गया seven, N minus one, D की जगह आ गया टेन, तो आ जाएगा सेवन प्लस में टेन एन माइनस टेन, तो आंसर आया आपका टेन एन माइनस थ्री, यानी ऑप्शन बनेगा इसका सी। टेंथ का ऑप्शन है सी। इलेवेंथ क्वेश्चन में कहता था twentieth term of the progression, इसकी ट्वेंटियथ टर्म बतानी है। तो ट्वेंटियथ टर्म का मतलब तो सीधा सीधा फार्मूला बन गया आपके पास ए प्लस नाइनटीन डी। इसमें से ए की वैल्यू वन है और डी की वैल्यू देखो फोर में से वन माइनस करोगे तो थ्री है, नाइनटीन थ्री ज़ा ट्वेंटी, फिफ्टी सेवन प्लस वन यानी फिफ्टी एट। तो ऑप्शन में आपको ए पे दिया हुआ है फिफ्टी एट। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ, ट्वेल्थ में कहता है लास्ट टर्म। लास्ट टर्म का मतलब हो गया ए एन बताना है आपको, ठीक है। और इसके अंदर ये तो आपके पास सीक्वेंस है अप टू ट्वेंटी वन टर्म, तो ये हो गया आपके पास एन। तो आपको ए एन की वैल्यू बतानी है। ए एन का फार्मूला हम लगाएंगे तो A plus N minus one D. Formula आपको याद है तो बार बार आपको लिखने की ज़रूरत है नहीं। डी की जगह आ जाएगा सेवन माइनस फाइव टू, और एन की जगह भी रखना है ट्वेंटी वन, तो यहाँ पर रख देंगे हम ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन माइनस वन, तो twenty one minus one twenty, twenty two ज़ा फोर्टी, आंसर आ गया फोर्टी फाइव। तो इसका ऑप्शन बना C. The last term of the A P to the thirteen term, इसमें भी वही बताना आपको लास्ट टर्म। तो इसमें पहली टर्म जीरो पॉइंट सिक्स है, ए की जगह ये आ गया और एन की जगह थर्टीन माइनस वन, डी कितना आएगा वन पॉइंट टू में से जीरो पॉइंट सिक्स माइनस करेंगे तो जीरो पॉइंट सिक्स ही आएगा, zero point six, thirteen six ज़ा सेवेंटी एट माइनस जीरो पॉइंट सिक्स, ये कैंसिल, आंसर आया सेवन पॉइंट एट। तो थर्टीन का ऑप्शन बना B. Question number fourteen, the sum of the series to hundred term. इसके अंदर आपको हंड्रेड टर्म दे रखी है, आपको सीरीज का सम बताना है। एन की वैल्यू आपको दे ही रखी है, तो यहाँ पर लगाओ फार्मूला एस एन का, क्योंकि आपसे सम पूछा गया है।
तो एन की जगह आ गया आपके पास हंड्रेड, ए की जगह आ गया नाइन, एन की जगह हंड्रेड और डी की जगह फाइव माइनस नाइन करेंगे तो आ जाएगा माइनस फोर। इन दोनों को कैंसिल किया, फिफ्टी, नाइन टू ज़ा एटीन, इधर आ जाएगा नाइन्टी नाइन, नाइन्टी नाइन को फोर से माइनस फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स प्लस में थ्री थर्टी नाइन। इसको माइनस करेंगे, sixteen minus eight eight, eight minus one seven और इधर आ जाएगा थ्री। तो माइनस थ्री सेवन एट को मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर माइनस में आएगा, माइनस में सिर्फ एक ही है हमारे पास, यही आंसर होना चाहिए, चेक कर लो। फाइव एट ज़ा फोर्टी, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव प्लस में फोर थर्टी नाइन और फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और थ्री एटीन, तो one eight nine double zero. The two arithmetic means between six and fourteen, six और फोर्टीन के बीच में आपको दो अर्थमेटिक मीन बताने हैं, यानी दो वैल्यू ऐसी बतानी है जो एक एपी सीक्वेंस बनाएगी। पहली वैल्यू सिक्स रहेगी, दूसरी लास्ट वाली वैल्यू फोर्टीन रहेगी, इसके बीच की दो वैल्यूज़ आपको और बतानी है। तो यहाँ पर सारी वैल्यूज़ फ्रैक्शन में ही है, तो हम बेटर है कि हम यहाँ से ए की वैल्यू तो आपके पास ये है ही, ए की वैल्यू माइनस सिक्स है और ये वाली वैल्यू आपकी बनेगी चौथे नंबर पर, क्योंकि ये पहला नंबर आएगा, ये लास्ट में आएगा, बीच में दो टर्म और आएंगी, तो इसका मतलब ये चौथे नंबर की टर्म आई। तो ए फोर आपके पास दे रखा है फोर्टीन, तो ए फोर का फार्मूला हो गया A plus three D, A की जगह माइनस सिक्स रखते हैं तो फोर्टीन प्लस सिक्स ट्वेंटी, तो डी की वैल्यू बनेगी आपके पास ट्वेंटी बाई थ्री। अब जो सेकंड वाली टर्म होती है वो निकालने के लिए हम क्या करते हैं, जो पहले वाली टर्म है उसके अंदर डी को ऐड कर देते हैं। तो जो सेकंड टर्म बनेगी यानी ए टू बनेगी minus six plus twenty by three, तो थ्री सिक्स ज़ा एटीन, माइनस एटीन प्लस ट्वेंटी यानी टू बाई थ्री, तो second term two by three है, तो second term two by three इसमें भी है इसमें भी है, तो हमारे पास ये दोनों आंसर पॉसिबल हैं, ये तो नहीं आएगा, तो हमें तीसरा आंसर भी निकालना पड़ेगा। अब तीसरा आंसर निकालने के लिए ए टू में आप फिर ट्वेंटी बाई थ्री ऐड कर दो, तो आ जाएगा ट्वेंटी टू बाई थ्री। तो ट्वेंटी टू का मतलब हो गया seven and one by three, seven three ज़ा twenty one plus one twenty two by three, तो ऑप्शन बनेगा आपका इसमें बी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कह रहा है the sum of the integer three integer in an A P is fifteen and their product is eighty. Sum भी दे रखा है, प्रोडक्ट भी दे रखा है, तो इंटीजर क्या होंगे? तो बेटर है कि आप सॉल्व करने के बजाय इसमें ऑप्शन का यूज़ करो। मल्टीप्लाई करने पर फिफ्टीन कहाँ पर आ रहा है? मल्टीप्लाई करने पर फिफ्टीन, तो सॉरी मल्टीप्लाई नहीं, सम करने पर फिफ्टीन कहाँ आ रहा है? सभी में एट टू और फाइव है और प्रोडक्ट भी सबका एट ही आएगा, प्रोडक्ट भी सबका एट ही आएगा। तो अब यहाँ पर देख लो कि ए पी कौन सा बन रहा है। टू के बाद अगर हम पाँच इसमें ऐड कर रहे हैं, टू के बाद यहाँ पर बढ़ रहा है फिर घट रहा है, तो ये ए पी नहीं है।
यहाँ पर एट के बाद टू आ रहा है, कम हुआ, फिर ये बढ़ गया, तो ये भी एपी नहीं है। Two plus three five, five plus three eight, तो इसमें एपी है। एट में से पाँच तीन कम करेंगे, फिर इसमें से तीन कम करेंगे, ये भी एपी है, तो ये दोनों ही एपी बन रहे हैं, तो ये दोनों ही हमारे आंसर हो सकते हैं। तो सिक्सटीन का सी और डी दोनों आंसर पॉसिबल है। जी हाँ, दोनों ही आंसर इसके पॉसिबल है। The sum of n term of an AP is this, the series is. अब जी यहाँ पर आपको एस एन दिया हुआ है, एस एन दिया हुआ है तो इसका डी कितना हो जाएगा, इसका डबल, टू इंटू थ्री यानी सिक्स। तो यहाँ पर जो ए पी दे रखी है उसमें देखोगे इसका डी सिक्स कहाँ पर आ रहा है, तो यहाँ पर डी सिक्स आ रहा है, ठीक है, यहाँ पर डी सिक्स नहीं है, यहाँ पर भी डी सिक्स नहीं है, तो मतलब यही हमारा ऑप्शन है। बिना कुछ सॉल्व करे बस इससे मैं पता चल गया कि हमारा आंसर ये है। एटीन्थ क्वेश्चन में कहता है the number of numbers between seventy four and two five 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 six divisible by five, यानी इन नम-, दोनों नंबर्स के बीच में कितने नंबर हैं ये आपको आइडेंटिफाई करना है। इन दोनों नंबर के बीच में कितने नंबर हैं जो कि पाँच से डिविजिबल हैं। तो पहले हम सीक्वेंस बना लेते हैं कि इन दोनों के बीच में पाँच से डिविजिबल वाले नंबर कौन-कौन से हैं। तो सेवेंटी फोर के बाद अगला नंबर सेवेंटी फाइव ही आएगा जो पाँच से डिविजिबल होगा, फिर एटी आएगा, इस तरह से एटी फाइव आएगा। तो सारे तो ना लिखेंगे हम, सीधा लास्ट में पहुंचते हैं। तो इस ये जो नंबर दिया हुआ है इससे पहले जो पाँच से डिविजिबल नंबर है वो आएगा आपके पास टू फाइव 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 फाइव। अब ये नंबर हैं जो इन दोनों के बीच में भी हैं और पाँच से डिविजिबल भी हैं, तो ये कितने नंबर हैं इसके लिए आप ए एन का फार्मूला लगा लो, क्योंकि सीक्वेंस तो आपका ए पी बनेगा ही बनेगा। इसमें जो ए एन है मतलब जो लास्ट टर्म है वो यहाँ पर रखते हैं। ए हमारे पास सेवेंटी फाइव आया और डी की वैल्यू फाइव। सेवेंटी फाइव को इधर लाके माइनस करेंगे तो five minus five zero, fifteen minus seven eight, यहाँ रह गया फोर, फाइव और टू। फाइव से इसको डिवाइड कर देते हैं, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, जीरो, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, यहाँ रह जाएगा N minus one, minus one को इधर लाओगे तो एन की वैल्यू आ जाएगी फाइव जीरो नाइन सेवन। तो ऑप्शन बनेगा इसमें बी। नाइनटीन में कहता है the P th term of an A P is this, ये पी एथ टर्म है। तो इससे आप क्या करो, सीक्वेंस बना लो, क्योंकि आपको आगे पूछा गया इसमें sum of first n terms. तो हम यहाँ पर क्या कर लेते हैं, पहली टर्म निकाल लेते हैं। पहली टर्म निकालने के लिए जहाँ पर पी है वहाँ पर वन पुट कर दो, three into one minus one divided by six, तो आ जाएगा three minus one two by six यानी वन बाई थ्री, ठीक है। और डी नि-, और डी निकालने के लिए सेकंड टर्म और निकाल लेते हैं। सेकंड टर्म इसकी निकालोगे तो ये क्या आ जाएगा आपके पास टू थ्री दस सिक्स, माइनस वन बाई सिक्स यानी फाइव बाई सिक्स। अब हमें डी चाहिए, इसका कॉमन डिफरेंस चाहिए, तो यहाँ से आ जाएगा फाइव बाई सिक्स में से टू बाई सिक्स माइनस कर दो तो बनेगा थ्री बाई सिक्स यानी वन बाई टू। इसके बाद सम निकालने के लिए हम एस एन का फार्मूला लगाते हैं। एस एन के फार्मूले में आता है N by two, N by two, two into में ए। ए की जगह आप ये रखने के बजाय ना आप ये रख लो टू बाई सिक्स। क्यों रखेंगे मैं बताता हूँ अभी रीज़न। प्लस में एन माइनस वन इंटू में डी, और डी की जगह भी आप वन बाई टू मत रखो, थ्री बाई सिक्स रख लो। इससे बस फ़ायदा ये होगा कि आपको एलसीएम वेलसीएम का झंझट नहीं करना, सीधा सिक्स आप बाहर निकाल दो तो ये हो जाएगा एन अपॉन ट्वेल्व, यहाँ आ जाएगा फोर, इधर आ जाएगा थ्री एन माइनस थ्री, तो आंसर बना हमारा N upon twelve three N plus one. देखो अब यहाँ पर N three N plus one divided by twelve यानी ऑप्शन बनेगा इसमें बी। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं। ट्वेंटियथ में कहता है the arithmetic mean. Arithmetic mean का फार्मूला था हमारे पास सीधा A plus B divided by two, तो आंसर आ गया फिफ्टी फाइव। उसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है twenty first, the four arithmetic mean between this and this, इनके बीच में चार अर्थमेटिक मीन निकालने हैं। तो चार अर्थमेटिक मीन अगर हम निकालें तो यहाँ पर सीधे सीधे नंबर दिए हैं तो आप यहीं से चेक कर सकते हो। अगर मैं पहली वैल्यू लेता हूँ थ्री, ठीक है, यहाँ पर देखो पहली वैल्यू माइनस टू है, अगर मैं यहाँ माइनस टू कर दूँ और लास्ट में यहाँ पर ट्वेंटी थ्री कर दूँ तो आप ये देख लो कि गैप सबका सेम आ रहा है नहीं आ रहा है। तो माइनस टू में अगर आप फाइव प्लस करोगे तो ये आएगा, थ्री के अंदर फाइव प्लस करोगे तो आना चाहिए था एटीन, ओ सॉरी एट आना चाहिए था, लेकिन इसने एपी में ये नहीं है तो ये छोड़ दो। यहाँ पर भी ये एपी में नहीं है, एटीन के बाद थ्री आ रहा है, फिर पहले कम हो रहा है फिर बढ़ रहा है, तो ये भी एपी नहीं है। ये ऑप्शन बचता है। यहाँ पर देखो तीन, पहले अगर माइनस टू लेते हैं तो पाँच प्लस करेंगे ये आ जाएगा, फिर पाँच प्लस करेंगे, फिर पाँच प्लस करेंगे, फिर पाँच प्लस करेंगे, फिर पाँच प्लस करेंगे, तो ऑप्शन बनेगा आपका सी। तो ऐसे ऑप्शन से आप ये ज़्यादा आसानी से निकाल सकते हो बजाय सॉल्व करने के। ट्वेंटी फर्स्ट में कहता है the first term of an A P is fourteen, ये तो ए हो गया, and sum of first five terms and the first ten terms are equal in magnitude but opposite in sign, the third term of the A P. तो आपको थर्ड टर्म बतानी है ए पी की। तो अब इसमें क्या कहता है कि ए की वैल्यू तो आपको दे दी इसने फोर्टीन, अब sum of first five terms, sum of first five term यानी S five and the first ten terms, and the first ten terms Are equal in magnitude, मतलब वैल्यू तो इनकी इक्वल है but opposite in sign. Sign में अपोजिट है मतलब ये माइनस में, या ये माइनस लगा लो या वो माइनस लगा लो। तो अब थर्ड टर्म आपको बतानी है, तो आप इसको इधर लाओ पहले, एस फाइव प्लस में एस टेन, ये हो गया इक्वल्स टू ज़ीरो। अब एस फाइव का फार्मूला आप लगाओ तो एन की जगह यहाँ पर फाइव है, five by two, two A N minus one into में D plus ten by two, two into में fourteen plus ten minus one into में डी इक्वल्स टू ज़ीरो। तो आपको डी की वैल्यू यहाँ से फाइंड करनी है। देखो टू जो ये फाइव बाई टू है और यहाँ से इसको टेन को अगर मैं लिख दूँ फाइव बाई टू, टेन की जगह पर अगर लिख दिया जाए फाइव बाई टू, तो ये five by two, five by two दोनों में से, इन दोनों में से कॉमन निकल के ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, थोड़ा आसान करने का तरीका बता रहा हूँ, बाकी आप वैसे सिंप्लीफाई भी कर सकते हो ब्रैकेट खोल के पूरी। तो यहाँ से ये ख़त्म, यहाँ रह गया आपके पास ट्वेंटी एट, यहाँ पर रह गया फोर डी। यहाँ पर जो भी वैल्यू आएगी उसको टू से मल्टीप्लाई कर देना, फोर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी एट, यहाँ प्लस है बीच में ट्वेंटी एट, यहाँ पर आएगा नाइन डी इक्वल्स टू ज़ीरो। अब इसकी ब्रैकेट आप ओपन कर दो तो ट्वेंटी एट प्लस में यहाँ तो फोर डी रहेगा, इधर आ जाएगा फिफ्टी सिक्स प्लस में एटीन डी, तो eighteen plus four twenty two D, इन दोनों को ऐड करके उधर ले जाओ, six plus eight fourteen, five four two seven और वन एट, तो डी की वैल्यू आ जाएगी माइनस एटी फोर अपॉन में ट्वेंटी टू, और टू से इसे काटोगे तो माइनस फोर्टी टू अपॉन में इलेवन। तो ये तो आ गया आपका डी। तो पहली टर्म थी हमारे पास फोर्टीन, तो अगर हम दूसरी टर्म निकालेंगे या हम हमें सीधा तीसरी टर्म पूछी ना इसने, तो तीसरी टर्म यानी ए थ्री निकालना है, तो आप सीधा फार्मूला यूज़ कर दो ए प्लस टू डी का। तो ए की जगह फोर्टीन है और टू इंटू में डी, डी की जगह माइनस फोर्टी टू अपॉन में इलेवन है, तो आप एलसीएम लोगे, इलेवन एलसीएम आएगा, इलेवन को इससे मल्टीप्लाई करोगे वन फिफ्टी फोर, टू से इसको मल्टीप्लाई तो four minus four zero, fifteen minus eight seven, तो सेवेंटी अपॉन इलेवन। अब इसमें से सेवेंटी अपॉन इलेवन बन रहा है आपका इलेवन सिक्स द सिक्सटी सिक्स प्लस में फोर सेवेंटी, तो ऑप्शन बनेगा इसमें ए। ट्वेंटी थर्ड पे अगर हम चलें तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड देखते हैं। इसमें कहता है the sum of a certain number of term of an AP series is this. Sum आपको दिया हुआ फिफ्टी टू और एपी सीरीज ये दी हुई है, तो एपी सीरीज में आपके पास ए है, डी हम निकाल लेंगे क्योंकि सीरीज आपकी बढ़ती जा रही है तो डी पॉजिटिव ही होगा। इसमें से इसको सॉल्व करोगे तो प्लस में टू आपका डी आ जाएगा। तो जो एस एन का फार्मूला होता है वो फार्मूला आप यूज़ करो, N by two, two A N minus one into में डी। तो एस एन की जगह फिफ्टी टू है, एन आपको फाइंड करना है, ए की जगह माइनस एट है और डी की जगह प्लस टू है।
तो इसको अगर हम सॉल्व करते हैं तो यह आ जाएगा minus sixteen plus two n minus two, इधर से आ जाएगा माइनस एटीन प्लस में टू एन। टू यहाँ से कॉमन निकल रहा है, कॉमन निकाल के इससे कैंसिल कर दो, एन से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास बन गया fifty two minus nine n plus n square. तो इन सबको एक तरफ इकट्ठा करेंगे तो n square minus nine n minus fifty two, ये आपके पास आ गया। इसमें स्प्लिटिंग मिडल टर्म करोगे तो थर्टीन फोर ज़ा फिफ्टी टू होता है और थर्टीन में से फोर करेंगे नाइन माइनस होता है, तो फोर तो ऑप्शन में है भी नहीं, केवल थर्टीन ही ऑप्शन में है, तो यही हमारा आंसर है। ठीक है, दूसरा आपको चेक करने की ज़रूरत है नहीं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है हमारे पास। तो ट्वेंटी फोर के अंदर कह रहा है the first and the last term of an A P is this. पहली टर्म भी है, लास्ट टर्म भी है, sum of the term is seven one seven one, the number of term यानी एन आपको बताना है। तो जब सब पहली टर्म भी दे रखी है, लास्ट टर्म भी दे रखी है, तो जो एस एन का दूसरा फार्मूला था वो आप लगाओ। एस एन का जो दूसरा फार्मूला था ये हम लगाएंगे यहाँ पर ए प्लस ए एन वाला, क्योंकि आपको पहली टर्म भी दे रखी है और लास्ट टर्म भी दे रखी है। तो इसमें एस एन की जगह आप पुट कर दो सेवन वन सेवन वन, एन हमें फाइंड करना है, पहली टर्म माइनस फोर है, लास्ट वाली टर्म वन फोर सिक्स है। तो seven one seven one equals to n by two, इसमें से इसको माइनस करोगे वन फोर्टी टू, इसको कैंसिल कर लो, इसको इधर लेकर आओ, सेवन वन सेवन वन को सेवेंटी वन से डिवाइड करेंगे तो वन पे गया, जीरो लगाकर फिर वन पर गया, तो एन आ गया one zero one. Question number twenty five, the sum of series up to the seventeen term. तो सेवनटीन टर्म का मतलब एन सेवनटीन दे दिया और ए की वैल्यू ये आ गई, थ्री एंड हाफ का मतलब क्या हो गया, टू थ्री दस six plus one seven by two, और डी निकालेंगे तो सेवन में से सेवन बाई टू माइनस करोगे तो सेवन बाई टू ही बचेगा। तो एस एन का फार्मूला लगाओ, एन बाई टू, एन की जगह क्या है सेवनटीन, तो seventeen by two, two into a n minus one into में डी। तो यहाँ से जो टू है इस टू को आप कॉमन निकाल दो और सेवन को भी कॉमन निकाल दो, तो अंदर यहाँ पर टू रह गया, सेवनटीन माइनस वन सिक्सटीन रह गया।
सिक्सटीन और टू एटीन आ गया, इससे ये कैंसिल, तो नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री को सेवनटीन सेवन जा वन वन नाइन होता है, वन वन नाइन को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे, नाइन नाइन जा eighty one, nine plus eight seventeen, nine plus one ten, one zero seven one by two, मतलब इसको अगर मिक्स फ्रैक्शन में लिखोगे तो आई थिंक ये आ जाएगा टू फाइव ज़ा टेन, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फाइव ज़ा टेन एंड वन बाई टू, आंसर आ गया आपका इसमें सी। तो इसी क्वेश्चन के साथ ये एक्सरसाइज यहाँ पर फिनिश होती है। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks to all of you.